श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, हर साल चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को रंगपंचमी का त्यौहार मनाया जाता है। इसे देव होली भी कहा जाता है। देवों की होली यानी देवों की पंचमी कहा जाता है। इस दिन सभी देवी देवता होली खेलते हैं। यह पर्व होली त्यौहार के पाँच दिन के बाद आता है। ऐसा कहा जाता है कि रंगपंचमी के दिन रंगों के प्रयोग से सृष्टि में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और सकारात्मक ऊर्जा को लोगों को, देवताओं को स्पर्श की अनुभूति होती है, यानी सभी देवता रंगों में समा जाते हैं। वहीं सामाजिक दृष्टि से भी इस त्यौहार को बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है। माना जाता है कि रंगपंचमी के दिन कुछ ऐसे विशेष उपाय किए जाते हैं जिनसे आप बहुत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आइए जानते हैं आपके दुखों को मिटाने के लिए, धन प्राप्ति के लिए, नौकरी पाने के लिए, घर क्लेश को दूर करने के लिए और मनोकामना पूर्ति के लिए बहुत से ऐसे उपाय जो कि आप अगर करेंगे तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी, ना ही घर में क्लेश होगा। जान लेते हैं सबसे पहले धन प्राप्ति का उपाय। आर्थिक संकटों से छुटकारा पाने के लिए और धन प्राप्ति के लिए आप एक छोटा सा उपाय अवश्य करें। आपको लेना है कमल के फूल पर बैठी हुई माता लक्ष्मी नारायण भगवान का चित्र, यानी भगवान लक्ष्मी नारायण कमल के पुष्प पर बैठे हुए हों, ऐसी तस्वीर ले आए। आपके पास मूर्ति हो तो मूर्ति भी आप रख सकते हैं। उसे उत्तर दिशा की ओर एक चौकी पर स्थापित कर दें लाल वस्त्र बिछाकर। उसमें आपको कलश की स्थापना करनी है। कलश की स्थापना करने के बाद में घी का दीपक प्रज्वलित करना है और लाल गुलाब के फूल लक्ष्मी नारायण भगवान को अर्पित करनी है और लक्ष्मी नारायण को गुड़ और मिश्री का भोग लगाना है और माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाना है। पूजा के बाद लोटे में रखा हुआ जल को आप किसी ऐसे पात्र में एकत्रित करके रख लें जो हमेशा आपके घर में रखा रहे और बचा हुआ जल आप घर में छिड़काव कर दें। अगर आपके घर में धन की कमी है तो वह तुरंत ही पूरी हो जाएगी। धन आकस्मिक रूप से आपके घर आने लगेगा। बस इतना सा उपाय है। अगर आपकी नौकरी नहीं लग रही है, नौकरी पाने के लिए उपाय है ये। एक और हम बताते हैं जिससे आपकी नौकरी में तरक्की मिलेगी। अगर नौकरी लगी हुई है तो प्रमोशन मिलेगा और जिनकी नौकरी नहीं है उसे नौकरी मिलेगी। नौकरी पाने के लिए आप सुबह सुबह जल्दी उठें, ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कर लें और आपको एक शंख लेना है। आपके घर में शंख होगा, शंख नहीं है तो आप एक कलश में दो चुटकी रोली डालें, हल्दी डालें और उसमें शुद्ध जल डालें, थोड़ा सा गंगा जल डालें, काली तिल के आठ या दस दाने डाल लें। उसे एक सौ आठ बार किसी भी मंत्र का जाप करें। ओम सूर्याय नमः का जाप करें, ओम घृणी सूर्याय का नमः जाप करें। उसे सूर्य भगवान को समर्पित कर देना है। आपको यह मंत्र जाप कुश आसन पर बैठकर करना है, खड़े होकर बिल्कुल ना करें। और अर्घ देते समय आप सूर्य भगवान को पूर्व दिशा की ओर मुख करके अर्घ दें, खड़े होकर के। अगर आप नौकरी संबंधी कोई भी समस्या का निवारण चाहते हैं तो इस उपाय को अवश्य कर लें। यदि आपके घर में लड़ाई झगड़े क्लेश होते हैं या फिर घर के अलावा बाहर होते हैं तो इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद सूर्य देवता को तांबे के एक लोटे में जल, गुड़ और गंगा जल मिलाकर पितृ देवता के नाम का मंत्र स्मरण करके 108 बार मंत्र जाप करें और पीपल के वृक्ष के जड़ में इस जल को समर्पित कर दें। थोड़ा सा पानी बचाकर घर ले आएं और इसे अपने पूरे घर में छिड़कें। पीपल के वृक्ष की पूजा अवश्य करनी चाहिए। शाम के समय चौमुखी दीपक पीपल के वृक्ष के नीचे जरूर जलाएं। इससे आपके घर के क्लेश दूर होंगे, लक्ष्मी की प्राप्ति होगी। यह उपाय आपको रंग पंचमी के दिन करना है। इस उपाय को करने से आपके समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। और उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।